हेलो एवरीवन, सुप्रभात आप सभी को, आप सभी का स्वागत है Rai Educational चैनल पर। मित्रों, उनहत्तर हज़ार भर्ती court update के बारे में आज बातचीत करेंगे, क्योंकि आज है उनतीस उन्नीस अगस्त और आज के दिन आपका केस मेंशन किया गया था। आज के दिन अगली सुनवाई रखी गई थी इसके पहले सुनवाई में। तो आज बातचीत करेंगे कॉज लिस्ट आपकी जो जारी हो चुकी है पिछले दिनों में। तो उस कॉज लिस्ट में आपकी दोनों जगह की कॉज लिस्ट जारी है। जी हाँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट की भी और लखनऊ खंडपीठ की भी। लेकिन एक प्रश्न उठा है लखनऊ खंडपीठ के क्रियाकलाप पर, वो क्या है? वो ये है कर्मचारियों, वकीलों का धरना प्रदर्शन, कार्य से विरत होना, ये सबसे बड़ा प्रश्न उठा है लखनऊ खंडपीठ में। हालाँकि ये बात नहीं उठी है आपकी इलाहाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में कल ही ये चीज़ को स्वीकृत कर ली गई थी। हालाँकि सैटरडे को ही कह सकते हैं कि वो अपने कार्य करेंगे। इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो आपके शिक्षा परिषद का जो भी चीज़ को लेकर बातचीत की जा रही थी, तो उसको लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट में कार्य दिवस रहेगा। और यहाँ पे जो कॉज लिस्ट जारी की गई है आपकी, उसके बारे में बातचीत करेंगे यहीं से। और लखनऊ खंडपीठ में कॉज लिस्ट आ चुकी है आपका, लेकिन यहाँ पे प्रश्न चिन्ह वही है कि एडिशनल में तो है हमारा केस, लेकिन यहाँ पे सुनवाई होगी या नहीं होगी, तो यही सबसे बड़ा प्रश्न है। क्या आज सुनवाई होगी, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और अगर सुनवाई होगी तो क्या एजी साहब आएंगे, ये सबसे बड़ा गंभीर मुद्दा है। अगर मान लीजिए सुनवाई प्रारंभ भी किन्हीं कारणवश हो जाती है, जो अच्छी बात है, लेकिन उसमें बहरहाल ये बात रहेगी कि एजी आएंगे कि नहीं आएंगे, क्योंकि अगर सुनवाई होती भी है और एजी नहीं आए तो भी कोई भी बात नहीं बन पाएगी। तो कॉज लिस्ट से पहले चर्चा करते हैं, फिर इसके बारे में बातचीत करेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट है, मैक्सिमम शेयर करिएगा। तो इसी न्यूज़ अपडेट से स्टार्ट करूँगा आज मैं यहाँ पे कि सोमवार से काम करेंगे हाईकोर्ट के वकील। कौन से हाईकोर्ट के वकील? यानी कि प्रयागराज से ये संबंधित खबर है, यानी इलाहाबाद हाईकोर्ट के वकील सोमवार से अपना कार्य करेंगे। और इसको लेकर उठाया गया था कि शिक्षा सेवा अधिकरण जो है उसमें बदला आंदोलन का स्वरूप अब करेंगे क्रमिक अनशन। शनिवार को नहीं हुआ काम, और यही है विधेयक जो बनाया गया है शिक्षा सेवा अधिकरण के गठन के मुद्दे को लेकर आपकी अदालत जो है हाईकोर्ट के वकील सोमवार से काम करेंगे। यह मुद्दा वृहद पीठ की सुपुर्द करने के हाईकोर्ट के आदेश के बाद चार दिन से न्यायिक कार्य से विरत वकीलों ने आंदोलन का स्वरूप बदलते हुए सोमवार से क्रमिक अनशन प्रारंभ करने का निर्णय लिया है। तो ये आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट की, इलाहाबाद हाई कोर्ट की कॉज लिस्ट देख लेते हैं, फिर बातचीत करते हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इलाहाबाद high court, high court of judiciary daily cause list उन्नीस तारीख की है ये। और कोर्ट नंबर पचपन में आपके जहाँ पे विक्रम नाथ और पंकज भाटिया जी रहेंगे।
कोर्ट में डिवीज़न बेंच इनकी है और ये यहाँ पे पाँचवें नंबर पे केस है आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो यहाँ पे देख सकते हैं एन सेवेंटी फोर अदर्स ये लगा हुआ है पाँचवें नंबर पर। लेकिन ये सारी चीज़ें डिपेंडेंट हैं आपके लखनऊ खंडपीठ की सुनवाई पे, जैसा पिछले दिनों आपने कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लिया होगा। सिंगल बेंच का फैसला आना, डबल बेंच में सारी सुनवाइयाँ होना, डबल बेंच में ये कह देना कि जो चीज़ निर्णय आएगा लखनऊ खंडपीठ के ऊपर ही हमारा निर्णय, सारी चीज़ें डिपेंडेंट होंगी। तो कहीं ना कहीं ये जो सुनवाई है, या तो ये सुनवाई चलेगी या तो इसको दो तीन मिनट सुनने के बाद कह दिया जाएगा कि अगली डेट दे दी जाएगी, जो भी चीज़ रहे। ये डिपेंड करती है आपकी लखनऊ बेंच की सुनवाई के ऊपर सारी चीज़ें, ये उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेषतः यहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट में। लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में तो कर्मचारियों ने, वकीलों ने धरना देने से मना कर दिया। उन्होंने सोमवार से क्रमिक अनशन के रूप में अपने कार्य करेंगे वो। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में तो कार्य करेंगे, लेकिन यहाँ पे सुनवाई जो है वो डिपेंड कर रही है लखनऊ खंडपीठ पे। अब लखनऊ खंडपीठ की बात कर लेते हैं डेली कॉज लिस्ट से। तो ये लखनऊ खंडपीठ में कॉज लिस्ट आ गई है, लेकिन 19 तारीख को हड़ताल है, इसलिए सुनवाई हो पाना मुश्किल है। जो भी अपडेट होगी आपको दे दिया जाएगा। ये यहाँ पे देख सकते हैं। और ये कॉज लिस्ट अगर देखी जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्पेशल अपील एक सौ छप्पन दो हज़ार उन्नीस, राघवेंद्र प्रताप सिंह एंड अदर्स। वहीं आपके पंकज कुमार जायसवाल जी हैं, जसप्रीत सिंह जी हैं कोर्ट नंबर एक में। इम्पोर्टेंस इसकी यहाँ बढ़ जाती है कि 19 तारीख को ये वैसे ही रखा गया है कहाँ पर, आपके एडिशनल में। और एडिशनल का मतलब ये पहले दिनों भी मैंने बता दिया आपको पिछले दिनों के एडिशनल का रहने का मतलब है कि आपकी पर डे डेली बेसिस पे आपकी सुनवाई चलेगी। तो 19 तारीख को सुनवाई अगर नहीं हो पाती है तो यहाँ पे कल या तो परसों की डेट लग जाए, ये डिपेंड करता है आपके जजों के ऊपर, क्योंकि एडिशनल का मतलब ही है कि देखिए आपकी पिछले दिनों की जो सुनवाई थी उसके बाद इतना लंबा गैप 19 तारीख मिलना, ओके 19 तारीख मिलना और उसमें बीच में फिर से जब आपकी कॉज लिस्ट आई तो एडिशनल के अंदर ही ये पहले नंबर पर आपका उनहत्तर हज़ार भर्ती का केस है। इसका मतलब है कि जब एडिशनल के अंदर ही है तो ये एडिशनल में ही पर डे इसकी सुनवाई होगी तब तक जब तक ये समाप्त ना हो जाए। और एडिशनल में रहने का मतलब है कि इसको लंबी डेट नहीं मिलनी चाहिए। तो रजिस्ट्रार के पास जो आपके लीगल टीम गए थे उन पे भी यही उम्मीद उनसे भी जताई जा रही है कि बहुत लंबी डेट नहीं मिलेगी। हालांकि ये डिपेंड करती है आपके जजों के ऊपर कि वो एक दिन की बात, दो दिन की बात या तीन दिन के बाद, कितने दिन की बाद डेट देते हैं, वो उनके ऊपर डिपेंड करती है। अगर आज सुनवाई होती है, उम्मीद और आशा यही है कि आज सुनवाई हो और जो विरत रह रहे हैं अपने कार्य से वो इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरह अपना कार्य करें।
लेकिन अगर ऐसा कुछ होता है, सुनवाई होती है, तो क्या एजी आएंगे, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। हालांकि हरदोई के अभ्यर्थियों ने बहुत ही मजबूती से अपना स्पष्टीकरण वहाँ पे समक्ष रखा। अब जो भी है सरकार और एजी के ऊपर डिपेंड करती है कि कितना वो सीरियस इस चीज़ को लेते हैं और कितना वो यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं। भले सुनवाई आज ना हो, आज अनशन रहे, लेकिन अगर आज एजी यहाँ पे मौजूद होते हैं, आते हैं वहाँ पर, तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव साइन देखने को मिल सकता है कि आने वाली सुनवाइयों में वो यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। सो होप यही करेंगे कि आपके लिए वो एजी सर मौजूदगी से पहुँच मौजूद रहें आपके लखनऊ खंडपीठ में, और सुनवाई आज जैसे भी होगी इसके बारे में अपडेट हम आप तक क्लियरिफाई कर देंगे दस ग्यारह बजे तक। तो बिल्कुल पैनिक मत होइए, जैसे भी सारी अपडेट होगी आप तक पहुंचाने का कार्य हम करते रहेंगे। So stay tuned on Rai Educational, maximum share कर दीजिएगा। Thank you so much.